नितीश कुमार को आर्सेपी सिंग अब सीधी चुनावती देने लगे हैं अब आर्सेपी सिंग सीधे नालंदा पर सवाल उठाने लगे हैं बताने लगे हैं कि नालंदा से नितीश कुमार के जन्म का कोई संबध नहीं है नालंदा मुख्यमतरी नितीश कुमार का पैत्रिक स्थान तो है लेकिन उनका जन्म स्थान नहीं है इसके पहले भी नितीश कुमार को लेकर आर्सेपी सिंग गर्मा चुके हैं दरसल जेडियू में इन दिनों आर्सेपी सिंग हाशिये पर चल रहे हैं उनकी जेडियू के राश्की अध्यक्ष ललन सिंग और संसद्य बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुश्वाह सी सीधी टक कर चल रही है लेकिन आर्सेपी सिंग उन दोनों नेताओं के बजाए सीहे नितीश कुमार पर उंगले उठाने लगे हैं जहानबाद के दोरे पर गए आर्सेपी सिंग ने ऐसा ही कुछ कह दिया है सबसे पहले तो आप ये सुनिए कि आर्सेपी सिंग किस कदर नितीश कुमार और उनके ग्रिक शेत्र नालंदा को लेकर भड़क गए अनने आपका ज्यादा है तो आपने सुना कि रविवार को पुर्व केंद्रिय मंत्री आर्सेपी सिंग क्या बोल रहे थे दरसल पहले तो वेपाटी को लेकर बचते रहें वे कहते रहें कि राजनीती करने नहीं आये है जब राजनीती करने आएंगे तो बढ़ियां से बती आएंगे लेकिन जब पत्रकारों ने नालंदा को लेकर सवाल किया पूछा कि आपका और मुख्यमंतरी नितीश कुमार का एक ही ग्रीक्षेत्र नालंदा है तब वो भड़क गए आरसेपी सिंग ने कहा कि मेरा घर नालंदा जिले में है और मेरा जन भी नालंदा में हुआ है लेकिन वुख्यमंतरी नितीश कुमार का जन बख्तियारपुर में हुआ है उनका पैत्रिक घर भले ही नालंदा में हो सकता है लेकिन नितीश कुमार का जन्मस्थान बख्तियारपुर है उन्होंने ये भी संकित दिया कि वे भविश्य में खुलकर राजनीती करेंगी पत्रकारों के सवालों पर कहा कि अभी हम जहानबाद की बाला विगा गाओं में पार्टी के पुर्व जिलाध्यक्ष चंदेश्वर बिंद की मौत के बाद उनके परिजनों को धालस बंधाने आएंगे जब राजनीती करने आएंगे तब खुलकर राजनीती पर बात करेंग आरसेपे सिंग ने पत्रकारों को हिदायत देते हुए कहा था कि आप नोट कर लीजिए मैं किसी का हनुमान नहीं हूँ मेरा नाम राम चंदर प्रशाद सिंग है और मैं किसी का हनुमान नहीं बैरहाल पुलिटिकल एक्सपर्ट की माने तो पिछले दिनो महरास्ट में जो तख्ता पलट हुआ है वैसा ही गेम बिहार में भी कुछ नेता चाह रहे है लेकिन यहाँ एक नाथशिंदे वाले रोल में कोई फिट नहीं बैट रहा सूत्रों की माने तो वीजिभी की ओर से आरसीपी सिंग को ही एक नाथशिंदे के रोल में फिट किया जा रहा था लेकिन इतीश कुमार ने इसे भाबते हुए पहले ही उनका पत्ता साफ कर दिया आरसीपी सिंग का ऐसा पत्ता साफ हुआ कि ना तो वे राज्य सभासान सद रहे और ना ही मंतरी की कुर्सी बचा प बिहार का स्क्राइम कैसा हो, आरसीपी बाबू जैसा हो? कहा जाता है कि इस नारेक बीच आरसीपी सिंग के मुस्कुराहत कुछ राजनीतिक बवन्डर की ओर इशारा कर रही थी ऐसे में इंतजार करने में ही भलाई है जब तक कि कोई राजनीतिक बवंडर नहीं मज जाता है लाइफ सिटीज के लिए पटना से राजेस ठाकुर की रिपोर्ट यदि आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब कर लीजी ताकि हमाँ आपको खबरों से अपडेट रख सकें